हमस्कारा मेरा नाम डॉक्टर सुनीता राना अगर्वाल है मैं एक आई सर्जिन हूँ लेकिन इसके इलावा अब मैं जेनेटिक सर्जरी जीन तेरपी और स्टेम सेल थेरपी भी करती हूँ हम डॉक्टर अगर्वाल हॉस्पिटल से हैं 15 इगल स्ट्रीट बैंगलो 25 रेटनल डीजनरेशन का अर्थ है कि हमारा जो रेटना जो नसों का लेयर है उसमें कोई न कोई डीजनरेशन आ चुकी है यह डीजनरेशन कंजिनेटल हो सकती है अक्वाइड हो सकती है मतलब सब्सक्राइब कारण है लेकिन इन सब में से सबसे इंपोर्टन्ट महत्व कारण है एज रिलेटेट मैकिलर डीजनरेशन यह एक रेटना पे डीजनरेशन आ जाता है जो आज हम समझते हैं कि शायद यह अल्ट्रावाइलेट रेडियेशन के जरिये है इसलिए हमेशा एव अल्ट्रावाइलेट रेडियेशन का प्रोटेक्शन हो और आप भी खुद यह पहनियेगा अब इस डिजीज के लिए इस एज रिलेटेट मैकिलर डीजनरेशन के लिए दो वेराइटीज है एक वेट और एक ड्राइ मतलब गीला और सूखा जो गीला वेराइटी है उसका अर्थ यह है कि वो खून और फ्लुइड्स को लीक कर रहा है तो पर्दे को और भी मोटा कर देता है जो थोड़ी बहुत दवाईया निकली है दुनिया में इसके जरिये हम क्या करते हैं एक ग्रोथ फैक्टर है उसको बोलते हैं वैस्कुलर एंडोथीलियल ग्रोथ हमने एक दवाई बनाई है विच इसे मोनो क्लोनल एंटीबोडी आई जी जी वान टू वी इजिएफ तो यह एंटी वी इजिएफ हुआ और इसके जरिये जो ब्लड वैसल्स जादा बनते जा रहे हैं यह जो नए ब्लड वैसल्स बनेंगे यह हमेशा कमजोर होंगे क्योंक हैं इसलिए यह कमजोर हैं इसलिए यह कहीं पे भी लीक कर सकते हैं अब हम एंटी वी इजिएफ आपको देंगे तो यह सब कंट्रोल में आ जाएगा यह एंटी वी इजिएफ तीन-चार वराइटीज हैं इसका एक इंजेक्शन का कॉस्ट टू थाउजन यूएस डॉलर का आता है लेकिन इसके अगेंच्ट भी अब हमारे पास जीन थेरपी है जहां पर हमारे बहुत आसान तरकीव हैं हम आप ही का खून लेंगे एक बूंत खून उंगली से और इसको हम बनाएंगे आपका फीटल डिने आपका डिने जो आपका था जब आप ममी के पेट में थे उसको हम इंजेक्शन के जरिए आपके स्किन ओफ दी आई में देंगे यह आपके पर्दे को जाके इंपैक्ट करेगा और यह पूरा रेटनल डिजेनरेशन निकालने की शमता रखता है